सो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. और दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं पॉकेट सी के बारे में, जो कि sector 20 Yamuna expressway Yamuna expressway authority के डेवलपमेंट के जो प्लॉट हैं। तो इसमें आपको मिलते हैं 1000 स्क्वायर मीटर के प्लॉट, जिसमें आज देखेंगे कितना डेवलपमेंट yamuna expressway authority के द्वारा कराया गया है और कितना अभी काम बाकी है yamuna expressway authority के द्वारा। तो रिसेंटली अभी मैं जो चल रहा हूँ, यहाँ सामने देख सकते हैं, अभी हम पहुँच चुके हैं 100 मीटर के वाइड रोड पर, जो कि दोनों सेक्टर को डिवाइड कर रहा है। सेक्टर 18 लेफ्ट साइड में पड़ेगा, सेक्टर 20 राइट साइड में होगा। तो ये दोनों सेक्टर को दोनों सेक्टरों को डिवाइड करता है। ये मेन रोड है जो कि दोनों सेक्टरों को डिवाइड कर रहा है। तो चलिए चलते हैं सेक्टर 20 के पॉकेट सी की तरफ और उसमें देखते हैं 1000 स्क्वायर मीटर के प्लॉट में कितना डेवलपमेंट वहाँ पे हो चुका है। और जो लोग यार चैनल पे नए, वो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही इंटरेस्टिंग व्लॉग देखने के लिए, क्योंकि मैं यमुना एक्सप्रेसवे प्रॉपर्टी से रिलेटेड अपने चैनल पर व्लॉग अपलोड करता रहता हूं। तो आप बेहतर जानकारी के लिए और सबसे पहले जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आ सके। सो, दोस्तों वहीं अगर मैं बात करूं sector 20 Pocket C की कनेक्टिविटी के बारे में, तो मैं आपको बता दूं यमुना एक्सप्रेसवे से मात्र 1 से 1.5 किलोमीटर की डिस्टेंस पे ही आपको पॉकेट सी आपको देखने को मिलेगा। और 100 मीटर का जो वाइड रोड है यमुना एक्सप्रेसवे के बिल्कुल पैरेलल, उससे लगे हुए ये पॉकेट आपको देखने को मिलेंगे, ए बी और सी। उसके बाद सी आता है, तो सी पॉकेट में 1000 स्क्वायर मीटर का आपको प्लॉट मिलेंगे। बी पॉकेट के अंदर 2000 स्क्वायर मीटर के प्लॉट आपको देखने को मिलेंगे और ए पॉकेट के अंदर आपको 4000 स्क्वायर मीटर के प्लॉट आपको देखने को मिलेंगे। वहीं अगर मैं डी और ई की बात करूं तो वो आपको 1000 स्क्वायर मीटर के प्लॉट आपको देखने को मिल जाएंगे। तो अभी हम करंटली एंटर कर चुके हैं पॉकेट सी के अंदर। तो इसमें देख सकते हैं आप कितना डेवलपमेंट अथॉरिटी के द्वारा कराया गया है और कितना अभी यहाँ पे नहीं हुआ है। वहीं अगर मैं बात करूँ इलेक्ट्रिसिटी पोल के बारे में, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी पोल को इंस्टॉल कर दिया गया है। रोड की अगर हम बात करें तो रोड सारे ऑलमोस्ट सारे कंप्लीट कर दिए गए हैं। ग्रीन बेल्ट का काम यहाँ पे पूरा कंप्लीट हो चुका है। वहीं अगर मैं सीवर लाइन और अथॉरिटी के डेवलपमेंट की बात बात करूँ तो ऑलमोस्ट यहाँ पे 70 टू 80% यहाँ पे ऑलमोस्ट काम हो चुका है। वहीं इसके अंदर काफ़ी सारे पार्क हैं जो कि ऑलरेडी मौके पे डेवलपमेंट इनका यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटी के द्वारा कराया जा रहा है। कुछ इसमें एक दो कंप्लीशन का भी काम यहाँ पे, कुछ ने बाउंड्री वॉल का और कुछ ने कंप्लीशन का काम भी कराया है, वो भी मैं इस वीडियो में आपको आगे दिखाने वाला हूँ। तो आप देख सकते हैं ऑलरेडी यहाँ पे लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, एक अच्छी जगह पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो आगे चल के हम इसके रेट के बारे में भी बात करें तो वही अगर मैं दोस्तों बात करूँ तो 1000 स्क्वायर मीटर के प्लॉट जो आपको वो काफ़ी ज़्यादा डिमांड में भी रहते हैं और काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट एरिया भी सेक्टर 20 बना हुआ है, क्योंकि इसके फेसिंग में बिल्कुल आपको filmcity आने वाले टाइम में देखने को मिलेगी। वही अगर मैं कनेक्टिविटी की बात करूं एयरपोर्ट की, मात्र इससे 12 से 13 किलोमीटर की रेंज में ही आपको international airport, Noida international airport जो जेवर में बन रहा है, वो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे।
सो, दोस्तों अगर आप प्रॉपर्टी में यमुना एक्सप्रेसवे सेक्टर 20 के अंदर आप कोई भी प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर आप मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हैं और इंक्वायरी कर सकते हैं यहाँ के बारे में। या फिर आप इस दर एरिया में अगर आते हैं तो मेरा ब्रांच ऑफिस है यहाँ पे, ऑफिस जो के डी एस इंफ्राटेक के नाम से, वो आपको तिरंगा चौक के आसपास ही यमुना एक्सप्रेसवे पर मिल जाएगा। तो वहाँ से भी आप अपनी विजिट बुक करा के पूरा एरिया हम आपको दिखा देंगे। तो आप उसके बाद आप कोई भी डिसीजन लेके प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो उसके लिए फटाफट से जाइए स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे आप अपना शेड्यूल बुक कर सकते हैं और एक अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप कोई भी प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकते हैं और किसी भी प्रॉपर्टी के बारे में आप अच्छे से यहाँ पे जानकारी ले सकते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कंसल्टेशन होती है आपकी। या फिर आप उन लोगों तक वीडियो को शेयर कर सकते हैं जो आपके रिलेटिव्स या फ्रेंड सर्कल में कोई भी आपका है, अगर जो कि यहाँ पे प्रॉपर्टी में सेक्टर 20 यमुना एक्सप्रेसवे पर प्रॉपर्टी के में इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूँ या फिर सेक्टर 18 के अंदर कोई भी प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो आप वीडियो वगैरह उन तक ज़रूर शेयर करें। रही अगर बात है यहाँ पे कंप्लीशन के बारे में, तो बहुत सारे लोग मुझे कमेंट भी कर रहे थे और मुझे फ़ोन कॉल्स भी आ रहे थे कि वहाँ पे अभी लोगों ने कंप्लीशन बनाना स्टार्ट किया है या नहीं किया है। तो आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा मैं यहाँ पे कंप्लीशन के ऊपर वर्क करने वाला हूँ। तो आने वाले टाइम में आपको बहुत जल्दी जल्दी ही वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे कि यहाँ पे पॉकेट जे और आई की अगर मैं बात करूँ तो सबसे ज़्यादा कंप्लीशन सेक्टर 18 के अंदर पॉकेट जे के अंदर बन चुके हैं। बाकी कंप्लीशन अदर पॉकेटों में भी बने हैं, वो भी मैं आपको आने वाले टाइम में कवर करके दिखाने वाला हूँ। तो यार कंप्लीशन की बात करूँ तो यहाँ पे बहुत लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपनी रजिस्ट्री करा के, जो लॉन्ग टाइम इन्वेस्टर हैं वो अपना कंप्लीशन बना के यहाँ पे बिल्कुल छोड़ के जा रहे हैं, ताकि भविष्य में वो लॉन्ग टाइम के लिए एक अच्छा रिटर्न यहाँ से ले सकते हैं। या फिर भविष्य में लिए जो लॉन्ग टाइम इन्वेस्टर है वो रिटर्न के भी लिए भी, अदरवाइज वो जिसने किसी ने रेजिडेंशियल पर्पज़ के लिए भी लिया है तो वो आने वाले टाइम के लिए वेट करेगा, जो कि यहाँ पर आने वाला डेवलपमेंट है उसका इंतज़ार करेंगे। तो उन्होंने यहाँ पर कंप्लीशन अपना बना के छोड़ दिया है कि आने वाले टाइम में कभी भी यहाँ पे आप वो अपने घर में यहाँ पर रह सकते हैं। तो कंप्लीशन का वीडियो भी बहुत जल्द मैं अपने चैनल पर लाने वाला हूँ, जिसमें काफ़ी कंप्लीशन मैं कवर करने वाला हूँ, जितना भी यहाँ सेक्टर 20 18 के अंदर यहाँ पे बन चुके हैं। सो, दोस्तों वहीं अगर मैं बात करूँ यहाँ के पे प्रॉपर्टी के रेट के बारे में, तो मिनिमम आपको पैंतीस हज़ार से लेकर चालीस बयालीस हज़ार रुपये तक का भी रेट आपको स्क्वायर मीटर के हिसाब से यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि अभी ह्यूज अभी बहुत मिनिमम ये रेट है। आने वाले टाइम में जितना यहाँ पे डेवलपमेंट आने वाला है उसके हिसाब से बहुत कम रेट ये आपको देखने को यहाँ पे मिलेगा। अभी थोड़ा सा डाउन भी हो गया था, इसकी वजह से अभी अब अभी इन्वेस्टमेंट करने में बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। आने वाले टाइम के लिए एक अच्छा खासा ये रिटर्न आपको दे सकता है। तो दोस्तों मिलते हैं एक ऐसी अलग वीडियो के साथ, अलग हटके कोई नए टॉपिक के साथ। तब तक इस चैनल को ऐसे ही सपोर्ट करते लिए अपना प्यार बनाए रखें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, मिलते हैं, बाय।